So hey guys this is Shyam and you watching Technical Shyam YouTube channel. So guys आज का ये जो वीडियो है वो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग और थोड़ा सा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। आप वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहना, आपको समझ में आ जाएगा। लेकिन अगर उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो यार सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना, जिससे कि मैं जब भी वीडियोज़ डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। सो गाइस हमारे पास एक Tower Home theater है जिसका कैबिनेट है और उसके अंदर एक ट्विटर और एक बूफर लगा हुआ है, ठीक है। और बाकी इसके अंदर कोई भी बोर्ड नहीं लगा हुआ। गाइस आप लोगों को पता होगा जब भी हम कोई Tower Home theater का पेयर खरीदते हैं मार्केट से तो उसके अंदर क्या होता है, एक हमारा मेन होता है और एक खाली डब्बा होता है जिसमें बूफर और ट्विटर लगा होता है। डब्बे को जब तक हम मेन से कनेक्ट नहीं करेंगे तब तक वो नहीं चलेगा। तो मेरा दोस्त जो है, एक तो वो अपने दुकान पे रख रखा है मेन वाला जिससे वो चलाता है, और वो कह रहा था कि भाई मुझे इसको ऐसा बना करके दे दे कि मैं दोनों को अलग-अलग भी चला सकूँ और जब मेरे को दोनों को एक साथ चलाना हो तो मैं दोनों को एक साथ भी चला सकूँ। तो गाइज़ वो मेरे घर पे छोड़ करके गया था ये, तो मैंने कहा चलो बन जाएगा। तो गाइज़ इसके अंदर हम क्या करने वाले हैं, सो गाइज़ इसका जो मतलब ट्विटर और जो बूफर है उसका वायर हम दोनों को पैरेलल करके अलग बाहर निकाल देंगे, फिर उसके बाद उसके अंदर ये कनेक्शन करेंगे, वन Home theater बोर्ड इसके अंदर लगाएंगे, ठीक है। सो गाइज़ यहाँ पे बोलने में थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है, आप लोगों को पता होगा कभी अगर आप लोगों ने कैमरा फेस किया होगा तो उन सारी चीज़ों को आप इग्नोर करना यार और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। सो गाइज़ यहाँ पे जो इसका वायर निकला हुआ है, ठीक है, ये हमारा मेन में लगता है, तो इस वायर को हम ऐसे ही रहने देंगे, ठीक है, कि जब भी कभी हमें दोनों को एक साथ चलाना हो तो इस वायर को कनेक्ट कर ले और चल जाए, ठीक है। और बाकी अंदर से जो हम कनेक्शन करेंगे वो इस बोर्ड के अंदर करेंगे। देखिए इसके अंदर जो बोर्ड है वो 4.1 यूज़ करूँगा मैं, और देखेंगे कि 4.1 बोर्ड में कैसा साउंड क्वालिटी आता है इस कैबिनेट के अंदर, ठीक है। तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा क्योंकि वीडियो थोड़ा मतलब मेहनत का है, काम करना पड़ेगा इसके अंदर पूरा। तो गाइज़ यहाँ पे सबसे पहले मैं बोर्ड दिखा देता हूँ कैसा बोर्ड है। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रहा हमारा 4.1 बोर्ड जिसमें चार आईसी लगी रहती है। तो इसकी वायरिंग की वीडियो मैंने पहले ही चैनल पे बना रखी है, अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो यार जा करके देख लेना और उस वीडियो को भी लाइक कर देना, ठीक है। तो मैं जल्दी से इसकी वायरिंग करता हूँ। इसके अंदर नॉर्मली होता क्या है, दो आईसी को सीरीज़ में कर दिया जाता है बूफर के लिए और बाकी दो आईसी से दोनों ट्विटर जो भी आप सैटेलाइट स्पीकर चलाना चाहते हो वो चला सकते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या है, एक ही ट्विटर लगा हुआ है तो एक आईसी का कोई काम नहीं है इसके अंदर, ठीक है। तो और इसके अंदर बारह जीरो बारह की पावर सप्लाई देनी है, तीन से चार चार एम्पियर। उसके बाद ब्लूटूथ पैनल के लिए भी सप्लाई यहीं से मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा हमें कट what भी करना होगा, जैसा कि मैं आपको इसका बस फ्रंट पैनल दिखाऊँ, इन सबको साइड रखते हैं। और गाइस अगर मैं इसका फ्रंट पैनल आप लोगों को दिखाऊँ तो कुछ इस तरीके से इसका फ्रंट पैनल है। तो हमें थोड़ी सी कटिंग करनी होगी इसके फ्रंट पैनल में। कटिंग कहाँ करनी होगी, ये पूरा एमडीएफ बोर्ड से बना हुआ है, पैक है, तो थोड़ा मेहनत का काम है कटिंग करना। सो यहाँ पे हमें ब्लूटूथ पैनल के लिए एक छोटी सी कटिंग करनी पड़ेगी।
ठीक है। अगर कटिंग नहीं करते हैं तो कोई बात नहीं, हम इसके अंदर ब्लूटूथ जो चिप आती है वो भी लगा सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा ऑड लगेगा, इस वजह से हमें कटिंग करनी ही पड़ेगी। तो थोड़ा सेफली हमें कटिंग करना पड़ेगा और बाकी कुछ नहीं करना। बोर्ड लगाते हैं, वायरिंग करते हैं सबसे पहले बोर्ड की, फिर जा करके देखेंगे इसके अंदर हमें क्या करना है। और इसके अंदर जो बूफर मिलता है वो देखिए कुछ इस तरीके से मिलता है, मैं इसे भी खोल करके दिखा देता हूँ। सो गाइस यहाँ पे देखिए जो बूफर है वो आठ इंच के करीब है, ठीक है। मैं खोल करके ही दिखाता हूँ अभी बूफर को। तो ये देखिए ये हमारा बूफर का साइज़ है। इतने बड़े बॉक्स में आठ इंच का बूफर लगेगा, ठीक है, तभी जा कर के बेस अच्छा बनता है। सो चलिए इसे खोलते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ अंदर से कैसा है। दोस्तों हमारा जो स्पीकर का पेच है वो पूरा खोल लिया है, तो चलिए इसे बाहर निकालते हैं थोड़ा सा। सो यहाँ पे ये आ गया बाहर। तो देखिए इसका मैग्नेट देखिए कुछ इस तरीके से मैग्नेट है, और जो मेरे पास बूफर है मैं उसका भी मैग्नेट आप लोगों को दिखाता हूँ। दोनों में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं है, ठीक है। तो गाइस ये देखिए दोनों का मैग्नेट आप मिला लीजिए और सारी चीज़ें आप मिला लीजिए, दोनों बराबर है। तो कुछ इस तरीके से सब बूफर नहीं कह सकते इसे, ये बूफर ही है, ठीक है। आपको सब बूफर सस्ते में कभी नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये देखिए, और बाकी इसके अंदर कुछ भी नहीं है एमडीएफ बोर्ड के अलावा, और एक छोटा सा ट्विटर लगा हुआ है बस, और कुछ भी नहीं है। देख सकते हैं अंदर से कुछ दिख रहा हो तो यहाँ से एक वायर आ रहा है, दोनों के पैरेलल में कनेक्शन है बस। तो हम क्या करेंगे, इसी के अंदर बोर्ड फिट करेंगे, ठीक है। अपने इसको जो भी हमारा ये है इसको फिट करेंगे कुछ इस तरीके से अंदर, और इसी के कनेक्शन करके डायरेक्ट इसमें और ट्विटर में जोड़ेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद देखते हैं कैसे क्या करना है। तो मैं एक बार थोड़ा सा देख लेता हूँ, कैसे प्लानिंग कर लेता हूँ, कैसे कैसे एडजस्ट करना है, फिर वायरिंग कर लूँगा, क्योंकि वायरिंग करने की वीडियो तो बनाऊँगा नहीं, क्योंकि वीडियो पहले ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी, और वायरिंग कर दिया तो और लंबी हो जाएगी, ठीक है, फिर आप लोग बोर हो जाएंगे। तो मैं जल्दी से वायरिंग कर लेता हूँ, इसमें मेरे को थोड़ा सा टाइम लगेगा, फिर प्लानिंग कर लेंगे कैसे क्या करना है, फिर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं पूरा कनेक्शन और साथ ही पूरी वायरिंग हो गई है। मैंने यहाँ पे ज़्यादा वायरिंग नहीं की है गाइज, क्योंकि अभी इसके अंदर एक और दिमाग लगाना पड़ेगा। मैं आपको बाद में बताऊंगा क्या दिमाग लगाना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले देखिए यहाँ पे तीन वायर जो डायरेक्ट ब्लूटूथ से आ रहे हैं, क्योंकि वॉल्यूम के लिए मुझे उसके अंदर होल करना पड़ेगा और वो थोड़ा और सा लगेगा, इसलिए हम वॉल्यूम ऐड नहीं कर रहे, डायरेक्ट इसको बटन से हम इसका जो साउंड होगा उसको कम ज़्यादा करेंगे, ठीक है। उसके बाद गाइज इसका जो पावर सप्लाई है फाइव वोल्ट का, वो भी इसी से मिल रहा है इसको, आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे तीन वायर जो जा रहे हैं, ये देखिए यहाँ पे इनपुट के सेक्शन में जा रहे हैं, और इसका जो दो वायर है वो यहाँ पे फाइव वोल्ट आउटपुट के सेक्शन में है, देखिए यहाँ पे। और गाइज ये ट्विटर है छोटा सा और एक बूफर है। तो हम पहले बाहर साउंड टेस्ट कर लेते हैं और कनेक्शन देख लेते हैं कि कैसे किए हैं। तो गाइज यहाँ पर ज़्यादा कनेक्शन नहीं है, आप देख सकते हैं ट्रांसफार्मर के वायर, ये हमारा बूफर का वायर और स्पीकर का वायर। अब आप लोग कहेंगे बेस का कनेक्शन कहाँ गया, तो गाइस बेस को हम फुल रखेंगे हमेशा, ठीक है, क्योंकि उसके लिए भी हमें ड्यूल की ज़रूरत पड़ेगी, तो हम ड्यूल नहीं लगा रहे हैं, इस वजह से हमें बेस के जो कनेक्शन है वो डायरेक्ट करने पड़ेंगे। डायरेक्ट हम कैसे कर सकते हैं किसी भी Home theater में या amplifier में बेस के कनेक्शन, उसके लिए छोटा सा मैं आपको बताता हूँ जिससे आपको पता चल जाएगा। सो गाइस यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, पता नहीं आप लोगों को यहाँ से दिख पाएगा नहीं, ये दूर है काफ़ी। सो गाइस यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे, देखिए यहाँ पे जो इसका ये देखिए ये बूफर के वायर हैं, ठीक है, और ये स्पीकर के वायर है। तो स्पीकर में तो हमें नहीं लगाना होता कुछ भी, ये बूफर के वायर हैं दो वायर, ठीक है, तो ये बूफर में लगे। और यहाँ पे तीन आपको सॉकेट दिखता है, तीन पिन का, जो कि बेस के लिए होता है। तो हम क्या करेंगे, ग्राउंड को छोड़ देंगे और जो इसके साइड वाले दोनों है ना उनको शॉर्ट कर देंगे, ठीक है। शॉर्ट क्या कर देंगे, जो हमारा पोटेंशियोमीटर क्या होता है, इन दोनों को मिलाने की कोशिश करता है रेजिस्टेंस के थ्रू। जब ज़्यादा रेजिस्टेंस होता है तो बेस कम हो जाता है, जब रेजिस्टेंस कम होता है तो बेस बढ़ता जाता है। तो हम डायरेक्ट कर देंगे, यहाँ पे जीरो रेजिस्टेंस हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा, तो हमारा ये जो है ये काम करने लगेगा, ठीक है। तो बस ये छोटा सा टिप आप अपना सकते हो। अगर आपको डायरेक्ट बेस चाहिए, उसमें ड्यूल नहीं लगाना चाहते, तो आप डायरेक्ट ऐसे कर सकते हो, ठीक है। तो मैं ज़्यादा झमेला नहीं चाहता था, इस वजह से मैंने सिंपल सा कनेक्शन किया। I hope आप लोगों को कनेक्शन जो है वो बिल्कुल आसानी से समझ में आ गया होगा। ट्रांसफार्मर के वायर वहाँ लगे हुए हैं, पावर सप्लाई ऑन है गाइस, ठीक है, और वॉल्यूम भी कम नहीं है क्योंकि वॉल्यूम तो हमने लगाया ही नहीं है इसके अंदर। और अभी आप हमिंग देख सकते हो, देखिए, क्योंकि सर्किट हमारा उल्टा रखा हुआ है। अगर मैं इसे नीचे की साइड रखता और इसमें बेस ट्रेबल अगर ऐड भी करता तो हमिंग आती कहीं ना कहीं, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा कनेक्शन करते हैं तो ज़्यादा झमेला होता है, हमिंग आएगी ही आएगी नॉर्मल, बट अभी बिल्कुल भी हमिंग नहीं आएगी। तो चलिए एक सॉन्ग प्ले करके आपको लाइव टेस्ट दिखा देता हूँ, इसका साउंड कैसा आ रहा है, फिर इसको आपके सामने ही मैं बॉक्स के अंदर फिट करूंगा। गाइज आप लोगों को पता होगा अकेले वीडियो बनाने की वजह से मैं काम करूंगा या वीडियो बनाऊंगा, ये लोग भी आप ये चीज़ भी आप सोच सकते हो ना कि अगर मैं काम करूंगा तो वीडियो कौन बनाएगा। इस वजह से मैं कनेक्शन कर लेता हूं, फिर आपको दिखाता हूँ। हाँ कनेक्शन कर लिए, अगर कोई होता मेरे साथ तो मैं आपको सारी चीज़ें करने की वीडियो दिखा पाता है, ठीक है। तो उसके लिए मैं आप लोगों से माफ़ी चाहूँगा, ये मुझे भी अच्छा नहीं लगता कि मैं चीज़ें करता हूँ और आप लोगों को दिखा नहीं पाता, ठीक है। तो कोई नहीं, चलिए एक सॉन्ग प्ले करते हैं नॉन कॉपीराइट और देखते हैं इसके अंदर जो इसका साउंड आ रहा है वह कैसा आ रहा है। अभी तो आप लोगों को बेस का पता नहीं चलेगा, लेकिन फिर भी हम ट्राई करते हैं। एक एन सी एस का ही सॉन्ग प्ले करूँगा, क्योंकि जब भी मैं एन सी एस का सॉन्ग प्ले करता हूँ तो नॉन कॉपीराइट सॉन्ग होता है, कॉपीराइट नहीं आता, वैसे कॉपीराइट आ जाता है। So let's play one song. तो देखिए अभी आप लोगों को बेस नहीं सुनाई दे रहा होगा और मैं यहाँ पे आपको इसका आवाज़ भी तेज़ कर देता हूँ, ठीक है। गाइस ये हमारा ट्विटर जो है वो थोड़ा लो पावर का है, इस वजह से इसमें इतनी आवाज़ है। सो गाइज अब आप लोगों ने इसका साउंड देखा होगा, देखिए अब अच्छा चल रहा था ना, मैंने इसको जब इसको उठा लिया तो अच्छा आ रहा था। अब क्या करता हूँ मैं इसे शॉर्ट कर लेता हूँ, मैं आपको दिखाने के लिए मैंने शॉर्ट नहीं किया था, अब मैं इसे शॉर्ट कर लेता हूँ। फिर बॉक्स रखते हैं यहाँ पे, और बॉक्स में भी मैंने ब्लूटूथ पैनल के लिए होल कर लिया है, उसको करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा मुझे, लेकिन मैं अभी आप लोगों को दिखाता हूँ सारी चीज़ें। वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती है मेरी, मुझे पता है, लेकिन मैं सारी चीज़ें बताता हूँ आप लोगों को, ठीक है। सो लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए जल्दी से ये झमेला हटाते हैं, बॉक्स रखते हैं, उसके अंदर फिट करते हैं।
दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं हमने यहाँ पे इसके लिए होल कर लिया है ब्लूटूथ पैनल के लिए, और साथ ही साथ प्लास्टिक में और एमडीएफ बोर्ड दोनों में हमने होल किया है। मैं आपको पलट के नहीं दिखा सकता, बोर्ड भी यहाँ गिर जाएगा, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा दिख रहा होगा, जिसके अंदर ये जो है पूरा फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इसको फिक्स करने के लिए मैं यहाँ पे हॉट ग्लू गन का यूज़ करूँगा, तो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा नहीं, नहीं तो टाइम वैसे ही और ज़्यादा लग जाएगा, वीडियो लंबी हो जाएगी, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से इसे फिक्स कर लेंगे इसके अंदर, और जो इसके कनेक्टर्स हैं वो हम इधर की साइड से इसके अंदर जोड़ लेंगे, ठीक है। तो ये हमारे लिए अच्छा रहेगा। तो हम क्या करते हैं, पहले इसे फिक्स कर लेते हैं यहाँ से, ठीक है। दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे तो देखिए यहाँ पे मैंने बिल्कुल अच्छी तरीके से इसे जो हमारा हॉट ग्लू गन है उसकी मदद से चिपका दिया है, ठीक है। ये थोड़ा सा ऑड लग रहा है, लेकिन गाइस अगर हम नहीं चिपकाएंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी, हमें स्क्रू लगाना पड़ेगा और स्क्रू इसके अंदर सही से लग नहीं पाएगा, इसलिए हमने इसे पूरा अच्छे से कर दिया है, ठीक है, जिससे बेस भी थोड़ा बाहर ना निकले, क्योंकि यहाँ तो ये पैक हो ही जाएगा और इधर भी पैक हो ही जाएगा, और जो हमने एमडीएफ बोर्ड में होल किया है वहाँ से बेस जब बाहर आएगा तो यहाँ से बाहर ना आए, इस वजह से हमने लगाया, यहाँ से आ सकता है, लेकिन थोड़ा बहुत तो हमें एडजस्ट करना पड़ेगा, हम पूरा एडजस्ट तो नहीं कर सकते, लेकिन थोड़ा बहुत करना पड़ेगा, तो इसलिए मैंने लगा दिया, ठीक है। और गाइस यहाँ पे अब इसके अंदर फिटिंग करते हैं अपने जो भी हमारे सामान हैं उनको, तो उसके लिए मेरे को स्क्रू की ज़रूरत होगी, मैं स्क्रू ले आता हूँ, फिर धीरे धीरे करके सारे कनेक्शन अंदर की साइड करते हैं। सो गाइस सबसे बड़ा जो मेरा काम था जिसको करने में मेरे को सबसे ज़्यादा दिक्कत हुई वो ये था गाइस, इसको इसके अंदर फिट करना और ट्रांसफार्मर को फिट करना काफ़ी मुश्किल भरा मेरे लिए था, लेकिन मैंने फाइनली कर लिया। आप लोगों को वीडियो नहीं दिखा पाया मैंने कैसे किया, क्योंकि बहुत टाइम लगा इसके अंदर। पहले तो मैंने गलत होल कर दिए, क्योंकि मैंने यहाँ होल कर दिए थे, देखिए पीछे मैं दिखाता हूँ, यहाँ होल कर दिए थे। अब मैं यहाँ अगर बोर्ड को लगाऊंगा ऐसे तो फिर ये हमारा बूफर नहीं बैठ पाएगा। फिर बाद में मेरे को पता चला, फिर मैंने अंदर होल किए, ठीक है, बैक साइड से, और यहाँ पे टाई की मदद से मैंने लगा दिया। इसको भी मेरे को लगाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई, हाँ था अंदर जा ही नहीं रहा था, फिर भी मैंने लगा दिया, ठीक है। तो ये हमारा बोर्ड जो है वो बिल्कुल फिक्स हो गया, ट्रांसफार्मर भी फिक्स हो गया। अब जो है हमें कनेक्शन करने हैं बस। और गाइस यहाँ पे एक वायर यूज़ कर रहा हूँ, देखिए ये सप्लाई के लिए ट्रांसफार्मर में जिससे सप्लाई जाए, तो उसके लिए मैंने जो होल किए हैं ना यहाँ पे एक्स्ट्रा होल, उसके अंदर से हम निकाल लेंगे इस वायर को, ठीक है। उसके बाद गाइस ये हमारा ब्लूटूथ तो लगा हुआ है, थोड़ा गंदा हो गया, होल वोल किया ना मैंने तो थोड़ा सा गंदा हो गया। और अगर अंदर की साइड दिखा पाऊँ तो देखिए हमारा ब्लूटूथ का वायर इसमें आ रहा है, इसमें लग गया है। तो सारे कनेक्शन तो हो ही रखे हैं, बस हमें बूफर और उसके कनेक्शन करने हैं ट्विटर के। और गाइस यहाँ पे एक और बात देखिए, हम बूफर और ट्विटर के कनेक्शन तो कर देंगे, तो क्या होगा हमारा, जब इसको बोर्ड को ऑन करेंगे तो दोनों चल जाएंगे, ठीक है। लेकिन गाइस जब हम इसे जब इसे हम मेन वाले के साथ जब हमें चलाना होगा, उसके लिए हमें दोनों के पैरेलल में कनेक्शन चाहिए। तो उसके लिए मैंने एक दिमाग लगाया है, मैं आप लोगों को बताता हूँ। पहले तो हम इन दोनों के कनेक्शन करके इस बोर्ड के साथ कर देंगे कनेक्शन, फिर उसके बाद हम वायर लेंगे, दो वायर, दोनों को पैरेलल में कनेक्ट तो करेंगे, लेकिन बीच में वायर को काट देंगे और उन दो वायरों को हम बाहर निकाल देंगे। जब हम इसे मेन के साथ चलाएंगे तो दोनों वायरों को जोड़ देंगे, जब मेन से हटाना होगा तो दोनों वायर को हटा देंगे। इससे क्या होगा, कनेक्शन हट जाएंगे तो बोर्ड से चलेगा और कनेक्शन जुड़ जाएंगे तो इसके अंदर पावर सप्लाई देने की ज़रूरत नहीं, मेन से चल जाएगा, है ना। तो ये थोड़ा सा आइडिया मैंने स्विच लगाने की सोच रहा था, बट वह स्विच कहाँ लगाऊंगा, इससे बढ़िया मैंने सोचा चलो दो वायर निकाल देंगे, जब मेन से चलाना होगा तो हम मेन में दोनों वायर को जोड़ देंगे, मेन से चलने लगेगा, और जब हमें ऐसे नॉर्मली चलाना होगा तो वायर को हटा देंगे, ठीक है। तो गाइज़ ये देख सकते हैं, अभी मैं कनेक्शन करके आप लोगों को दिखाऊंगा। सो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं ये जो मेन वायर है मैंने यहाँ से होल में से बाहर निकाल लिया और यहाँ एक गिट लगा दिया है। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो मेन वायर है वो मैंने यहाँ से होल के ज़रिए बाहर निकाल लिया और यहाँ पे एक गिट लगा दिया है जिससे कि बाहर की साइड ना आए, ठीक है। तो अब जो इसके कनेक्शन है वो हम करते हैं यहाँ पे ट्रांसफार्मर में डायरेक्ट। तो ये गाइस थोड़ा लोकल में है, अब क्या करें, यही है तो यही लगाना पड़ेगा। देख रहे हो इसके वायर कितने पतले हैं अंदर से, कॉपर में है लेकिन बहुत पतले हैं। कोई नहीं, अभी तो यही है तो यही लगाना पड़ेगा, बाद में हम कोशिश करेंगे इसे चेंज करने की, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ मैंने कनेक्ट कर दिया और इसको एक और जो इसका वायर है उसको भी हम यहाँ कनेक्ट कर देंगे। और गैस मैं फिर इसको टेपिंग कर लूँगा, टेपिंग करने की वीडियो नहीं दिखा पाऊँगा आप लोगों को। मैं जल्दी से इन दोनों को सोल्ड कर लेता हूँ और टेपिंग कर लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि इसमें थोड़ा टाइम लगेगा। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे वायर का कनेक्शन हो गया, ठीक है। अब हम बूफर के कनेक्शन करते हैं और साथ ही ट्विटर के कनेक्शन करते हैं। तो ट्विटर का वायर देख लेते हैं, ये हमारा ट्विटर का वायर है, ठीक है। तो इसको हमें स्पीकर के वायर में जोड़ना है। तो ये रहा हमारा स्पीकर का वायर, ठीक है। तो यहाँ हम स्पीकर के वायर में इसे कनेक्ट कर लेंगे और साथ ही हमारा ट्विटर का वायर भी देखना पड़ेगा कौन से स्पीकर का है कौन से ट्विटर का है। सो ये हमारा बेस का है, ठीक है, और ये हमारा ट्विटर का है। तो यहाँ हम इसको कनेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो गाइज़ मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ जिससे आपको वीडियो में कुछ भी फेक ना लगे यार, क्योंकि फेक कहते तो बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। तो गाइज़ यहाँ पे देख सकते हैं, ये देखिए ये हमारा स्पीकर मतलब ट्विटर का वायर सोल्ड हो गया, मतलब कनेक्ट हो गया, और यहाँ पे ये जो बूफर के वायर है वो इसमें कनेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो बूफर तो सारे कनेक्शन होने के बाद करेंगे हम। तो इसको मैं सोल्ड कर देता हूँ, फिर यहाँ पे भी हमें टेपिंग करनी होगी। तो ये देखिए यहाँ पे मैं पहले पेस्ट लगा लेता हूँ। तो ये हो गया। तो ये देखिए ये हमारा हो गया सोल्ड, ठीक है। तो इस पर भी मैं टेप लगा लेता हूँ। और गाइज़ इसीलिए मैं स्किप कर रहा था वीडियो को। आप देखिए मैं आपको कनेक्शन बता रहा हूँ तो टाइम लग रहा है, तो मैं जल्दी से इसके ऊपर भी टैप टेपिंग कर लेता हूँ। दोस्तों अब आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो मेन कनेक्शन है वो भी हो चुका है और जो ट्विटर के वायर थे वो भी मैंने यहाँ पे जोड़ दिए हैं। आप लोगों को दिखाता हूँ, एक मिनट रुकिए बस। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हो ये ट्विटर के वायर मैंने जोड़ दिए और गाइज़ यहाँ पे दो वायर के लिए एक्स्ट्रा मैंने सोल्डिंग कर ली है और यहाँ पे बूफर के वायर भी जोड़ दिए हैं। अब देखिए गाइज़ मेरा आइडिया क्या था। गाइज़ अगर हम दोनों को एक साथ कनेक्ट करेंगे तो हमारा Home theater नहीं चल पाएगा, ठीक है, मेन से चलेगा। अगर दोनों को एक साथ कनेक्ट नहीं करते तो मेन से नहीं चल पाएगा। तो क्या करेंगे, यहाँ से ये जो दो वायर है ना, इसको हम यहाँ से देखिए ये जो है यहाँ से इन दोनों वायरों को सोल्ड कर देंगे ऐसे, ठीक है। इन दोनों वायरों को ऐसे सोल्ड कर देंगे अभी इन दोनों वायरों को हम सोल्ड करके और ये जो दो वायर जो निकल रहे हैं मेन के लिए, इसको हम इन दोनों में सोल्ड कर देंगे, ठीक है। इन दोनों में सोल्ड कर देंगे। पहले इतना कर देता हूँ, फिर मैं आपको आगे समझाऊंगा। दोस्तों अभी आप देख सकते हैं, ये देखिए दो वायर हमने एक्स्ट्रा सोल्ड किए हैं ट्विटर के वायर में, ठीक है। और दो वायर जो बाहर आ रहे हैं, ठीक है, ये ये वायर बाहर आ रहे हैं, ठीक है, इनको हमने यहाँ सोल्ड कर दिया। अब क्या होगा, जब ये दो वायर, ये दो वायर और इन दो वायरों को हम एक साथ ऐसे कनेक्ट कर देंगे तो दोनों हमारे पैरेलल में कनेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। बूफर ट्विटर दोनों पैरेलल में कनेक्ट हो जाएंगे, जिससे कि हम इसे मेन से चला सकते हैं, ठीक है। जब इन दो वायरों को हम अलग कर देंगे तो क्या कहते हैं, हमारा Home theater से हम इसे चला सकते हैं। तो इन दो वायरों को मैं बाहर निकाल लूँगा और जब भी हमें मेन से चलाना होगा इन दोनों को एक साथ अटैच करना होगा और हमारा मेन से चल जाएगा। मैं अभी आपको सारे कनेक्शन तो मैंने बता दिए, अभी जब पूरा पैक हो जाएगा तब मैं आप लोगों को और सही से दिखाऊंगा। तो यहाँ पे वायर शॉर्ट ना हो इस वजह से टेपिंग कर देता हूँ यहाँ पे गाइज़। और गाइज़ वीडियो पहले ही लंबी हो चुकी है, इतना स्किप करने के बाद भी वीडियो लंबी हो गई, तो आप सोच सकते हैं यहाँ पे कितना टाइम लगा होगा मुझे बनाने में, ठीक है। तो यार इस चीज़ के लिए प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। तो यहाँ पे गाइज़ ये देखिए, ये मैंने यहाँ पे टेपिंग कर ली और टेपिंग तो निकल जाएगी मुझे पता है। तो इसके लिए मैं यहाँ पे सोल्डर का यूज़ करूँगा, सोल्डरिंग मशीन का, जिससे कि टेप चिपक जाए, क्योंकि मेरे पास टेप भी अच्छा नहीं है यहाँ पे, ठीक है। आप देख सकते हो कैसा टेप है, ये छूट जा रहा है, इसका जो गम है वो अच्छा नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। इसके ऊपर मैं थोड़ा सा सोल्डरिंग मशीन लगा देता हूँ जिससे कि अपने आप ही सेट हो जाए, ठीक है। तो गाइस ये हो गया। अब क्या कहते हैं, इन दो वायरों को मैं बाहर निकाल लेता हूँ यहाँ से। फिर जब मेन से मैं चला करके दिखाऊंगा, जब मेन मेरे पास अभी है नहीं, लेकिन ये चल जाएगा, आप लोगों को पता चल गया होगा कनेक्शन मैंने जैसे बताया। तो इसको मैं बाहर निकाल लेता हूँ, ठीक है। फिर स्पीकर को फिट कर देता हूँ। दोस्तों हमारा जो टावर है वो पूरा बन के कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए बूफर भी लगा दिया मैंने। और गाइस जो मैं आपको बता रहा था मेन से चलाने के लिए, देखिए ये दो वायर हमारे बूफर के हैं और ये दो वायर ट्विटर के हैं। जब हम मेन से चलाएंगे तो दोनों को पैरेलल में कनेक्ट कर देंगे, जिससे कि हमारा दोनों चीज़ एक साथ चलने लगे, ठीक है। और वैसे दोनों अलग-अलग रहेंगे तो क्या कहते हैं, हमारा Home theater काम करेगा। तो चलिए सारे कनेक्ट मतलब इसका वायर पावर सप्लाई में लगाते हैं और इसे चला करके देखते हैं इसका साउंड कैसा आ रहा है, ठीक है। दोस्तों आप देख सकते हो इसका वॉल्यूम बेस सारी चीज़ें फुल हैं और हमिंग नाम की बिल्कुल भी चीज़ नहीं आ रही है, ठीक है। मैंने आपको बोला था ना, जब बॉक्स में हम फिट कर लेते हैं तो कहीं से भी अर्थिंग नहीं मिलता और हमिंग नहीं आती। तो अभी आप लोगों को यहाँ पे देखिए ब्लूटूथ कार्ड में पावर सप्लाई दिख रही होगी और हमारा सारा चीज़ें ऑन है। तो यहाँ पे एक नॉन कॉपीराइट सॉन्ग प्ले करते हैं। वैसे ही वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो गया है, तो जल्दी से इस वीडियो को ख़त्म करेंगे यहाँ पे एक नॉन कॉपीराइट सॉन्ग प्ले करके और इसका साउंड क्वालिटी टेस्ट करने के बाद, ठीक है। तो यहाँ एन सी एस म्यूज़िक पे गए और चलिए एक सॉन्ग प्ले कर लेते हैं, कार्टून का ही मैं प्ले करता हूँ। सो लेट्स सी.
और एक और बात गाइस मैं आप लोगों को बता देता हूँ, देखो बेस काफ़ी अच्छा है, लेकिन गाइस यहाँ पे ट्विटर जो है वो ज़्यादा पावर का है, इसलिए इसकी आवाज़ कम आ रही है, ठीक है। कि और बेस तो बिल्कुल यहाँ पे ब्रिज मोड पे दो आईसी होती है तो बेस बिल्कुल तगड़ा आ रहा है, ठीक है, लेकिन आईसी हीट हो रही है क्योंकि हमने आठ इंच का बूफर लगाया है, तो ये बड़ी बात है। तो चलिए एक सॉन्ग टेस्ट कर लेते हैं यहाँ पे। और गाइज़ आप इसकी आवाज़ कम ज़्यादा यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे वॉल्यूम का ऑप्शन दिया हुआ है, मोड भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं, और इसके साथ एक रिमोट भी आता है, वो अभी मैंने पता नहीं कहाँ रख दिया, तो आप रिमोट से भी कम ज़्यादा आवाज़ कर सकते हैं। गाइस यहाँ कोई ऑप्शन नहीं था वॉल्यूम और बेस लगाने का, इस वजह से मैंने नहीं लगाया। आप चाहे तो होल करके आप लगा सकते हैं, ठीक है, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। बाकी साउंड टेस्ट बिल्कुल मस्त आ रहा है, थोड़ा सा आवाज़ कम है क्योंकि ट्विटर हमारा एक ही है, बेस थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि यहाँ पे बूफर भी बड़ा है और ब्रिज मोड पे आई हैं दोनों, ठीक है। सो गाइज़ वीडियो बनाने में काफ़ी टाइम और मेहनत लगा, तो प्लीज़ यार इसके लिए लाइक ज़रूर कर देना और सब्सक्राइब, और चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। सो गाइज़ आज की इस वीडियो में इतना ही था। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। सो गाइज़ मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।